हेलो एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल में। आज लेकर आई हूँ गर्मा गर्म गोभी मंचूरियन की रेसिपी। बहुत ही स्वादिष्ट ये बनने वाली है और बहुत ही इजी तरीके से इसे आज हम बनाने वाले हैं। तो चलिए पहले इसे बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें बिल्कुल साफ़ एक गोभी की ज़रूरत पड़ेगी। आपको कितना बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप गोभी का साइज़ ले लीजिएगा और इसको छोटे छोटे पीस में हम डिवाइड कर लेते हैं। बहुत बड़े साइज़ में भी नहीं करने हैं और बहुत छोटे भी नहीं करने हैं। नॉर्मल हमें इसके जो फूल होते हैं उसको अलग करने हैं। कोशिश आप ये कीजिएगा कि इसे काटना ना पड़े, छोटे छोटे फूल ये हमारे टूट के ही अलग हो जाएं। नीचे की जो डंडियां हैं उसे हम अलग कर देंगे। उबलते हुए पानी में इसे केवल दो मिनट के लिए ही हमें पकाना है। स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बस पानी में हल्का सा उबाल आ जाए तो तब हम इसे निकाल लेते हैं। इसे गलाना नहीं है। यहाँ थोड़ी सी हम वेजिटेबल ले लेते हैं, जैसे शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, लहसुन आप पसंद करते हैं तो लहसुन, अदरक। और ये हमारी बढ़िया से उबल चुकी है तो इसे हम पहले निकाल लेते हैं, क्योंकि ज़्यादा उबल गई तो फिर ये इतना बढ़िया से बन नहीं पाएगी। तो पहले हम इसे निकाल के साइड में रख लेते हैं। थोड़ा ये ठंडी भी हो जाएंगी तो फ्राई करने में दिक्कत नहीं होगी। तो इसे फ्राई करने के लिए हमें थोड़ा बेस चाहिए, तो यहाँ लूँगी मैं मैदा और इसमें पानी मिलाकर एक हल्का सा पेस्ट बना लेते हैं। इसमें बेसन वगैरह का कुछ यूज़ नहीं करना है, हमें केवल मैदा लेनी है। आप चाहो तो थोड़ा अरारोट भी ले सकते हैं। गोभी भी ठंडी हो चुकी है तो इसमें ऐड कर लेते हैं और इसे हल्के हाथ से ही हमें मिक्स करना है। आप चाहो तो हाथों की हेल्प से भी मिक्स कर सकते हो, जैसे आपको इजी लगे। इसमें थोड़े से हम मसाले ऐड करते हैं, जैसे कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा नमक। यहाँ कलर के लिए थोड़ी मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, ये ऑप्शनल है, आप नहीं पसंद करते हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। यदि आपको लगे कि थोड़ा ये पतला हो गया है तो ऊपर से हल्का सा अरारोट या मैदा ऐड कर सकते हो।
क्योंकि जब ये कुरकुरे बनेंगे तभी इस मंचूरियन में मज़ा आ पाएगा। यदि ये सॉफ्ट हो गए तो उतना मज़ा नहीं आएगा। और इसे गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर लेते हैं। जैसे नॉर्मल हम पकोड़े फ्राई करते हैं, ठीक उसी तरीके से इसे हमें फ्राई करना है। और ऐसा नहीं है कि हम मंचूरियन बना रहे हैं तो हम उसी में इसका यूज़ करें। यदि आप ये खाली ऊपर से चाट मसाला डाल के भी चाय के साथ सर्व करेंगे तो बहुत ही कुरकुरे और बहुत ही स्वादिष्ट पकोड़े लगते हैं। सही सही बताऊँ तो ये जो बेसन के हम गोभी वाले पकोड़े बनाते हैं उनसे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, क्योंकि मैंने खाए हैं तो मैं इसलिए बता रही हूँ। आप इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ सारे पकोड़े मैं पहले उतार लेती हूँ। यहाँ एक कटोरी में एक से दो टीस्पून मैदा लेनी है और काफ़ी सारा पानी मिलाकर इसका एक घोल तैयार कर लेना है। बस ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो पानी काफ़ी सारा लेना है, पूरा एक कटोरी पानी आप ले सकते हो। और इसी में दो टीस्पून मैंने विनेगर लिया है, दो टीस्पून भर के सोया सॉस लिया है। सोया सॉस आप ज़्यादा ले सकते हो क्योंकि बहुत से बहुत ज़्यादा डार्क का पसंद, कलर पसंद करते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं रखना है, इसलिए मैंने दो टीस्पून लिया है। इसे ज़्यादा डालोगे तो आपका जो मंचूरियन का कलर होगा थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो बाकी की गोभी भी हमारी फ्राई हो चुकी है, इसे भी हम उतार लेते हैं। और कढ़ाई का सारा तेल अलग कर देते हैं और बहुत ही कम ऑयल में हमें यहाँ अदरक का और लहसुन का पेस्ट लेना है। ये दरदरा ही मैंने लिया है, आप जो पैकेट में होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ या ग्रेट किया हुआ भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी ली है मैंने यहाँ हरी मिर्च, प्याज और इसे हल्का सा ही हमें भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और आप देख सकते हैं ऑयल मैंने बहुत ना के बराबर लिया है। थोड़ा ऐड करेंगे शिमला मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, हल्का सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक हमने पकौड़ों में भी डाला हुआ है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हमारा शिमला मिर्च सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, बस हमें थोड़ा सा ही भूनना है। जो कटोरी में हमने मैदा का पानी तैयार किया था वो हमें यहाँ ऐड कर देना है।
चार से पाँच टीस्पून मैंने यहाँ टमाटो केचप लिया है। आधा गिलास पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सोया सॉस वो आपके टेस्ट अकॉर्डिंग है, आपको सोया सॉस का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो आप ज़्यादा मात्रा में डाल सकते हैं। मुझे ज़्यादा नहीं लेना है, मैंने जो विनेगर लिया है सोया सॉस बराबर मात्रा में लिया है। थोड़ा सॉस कम लग रही है तो इसलिए थोड़ा सॉस मैं और ज़्यादा ऐड कर देती हूँ। और इसे एक उबाल आने तक पकाएँगे। जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तब हम इस गोभी को ऐड करेंगे और इसे गैस को ऑफ़ कर देंगे। इसे गोभी ऐड करने के बाद हमें पकाना नहीं है, क्योंकि यदि पकाओगे तो गोभी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी, फिर मंचूरियन इतना स्वादिष्ट नहीं लगेगा। बस आप इसको अच्छे से मिला के सर्व कर सकते हैं। तो ये गर्मा गर्म हमारा गोभी मंचूरियन बिल्कुल तैयार है। सर्दियों का सीज़न है, हल्का सा आप इस पर तिल भी लगा सकते हैं। थोड़ा मैंने यहाँ हरी प्याज को काट के डाला है, थोड़ा तिल भी ऐड किया है। तो ये तैयार हो गया गोभी का गर्मा गर्म मंचूरियन। यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। कल सुबह फिर मिलते हैं इसी तरह की बढ़िया बढ़िया रेसिपी के साथ। Thank you.